ए सब्सक्राइब करें यूपी यूपी इंजिनिग सर्विसेज रिजल्ट के बारे में यूपी यूपी इंजिनिंग सर्विसेज एक्जाम 2021 की रिजल्ट जारी कर दिये हैं इसने आप देखेंगे यहाप सारी इंफॉर्मेशन आपको दी हुई है पस्नौलिटी टेस्ट के बाद में, finally, number of recommended candidates का number यहां पे लिखा हुआ है, right now we have 77 recommended candidates for the civil engineering category, जितने के लिए vacancy आई थी, 34 candidates है, mechanical engineering में, electrical engineering में, 44 vacancies है, electronic telecommunication engineering में, 29 vacancies है, ओवराल देखे हैं, तो 194 vacancies, ऐस आपना आप देख सकते हैं, जहां पे total, सारी ब्रांचों को मिला कर, इतनी vacancies आपके सामने दिखा ही जा रही है, well look at here, this is highly unfortunate, that number of vacancies are getting down, government जो हमारे organizations हैं, उनकी संख्या भी कम हो रही है, बहुत सारे organizations को प्राइबाडाइज करना हैं, लेकिन apart from that, we see the big difference over here, that number of vacancies are going down, especially in the engineering services, ना सिर्फ ही vacancies कम हो रही हैं, बलकि हम बाकी चीज़ों को भी देख रहे हैं, कि आप बाकी जो government post होती है, PSU की vacancies आती थी, उनकी संख्या भी आपाइज आपनों कम हो रही है, this is catastrophic for the engineering students, now look at here, यहाँ बुलागे number of vacancies report by the government, for group A and B services post, to be filled are as under, 25 vacancies थी, 39 vacancies mechanical engineering के लिए थी, 60 vacancies for electrical engineering, for electronics and telecommunication, there have been 41 vacancies, overall 225 vacancies, ना यहाँ पर देखें तो successful candidates के यहाँ पर नाम दीखें हुए हैं, आप देख सकते हैं, आले-ले काडिज में, 29 इंट मेरे काडिर्स को यहाँ पर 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 रहा गया है, तो यह सरी यहाँ पर लिस्दी हुई है, ना लुक आट है, आप देखें सकते हैं, वहाँ आट लिए थी, आप देख सकते हैं, शिवल इंजिन में तोपर रहा हैं, कार्ति के कॉषिक, कार्ति के कॉषिक ए थी फर्स रिंकर, राधि सामतिय वारी, देखें कॉमार देवंगन, नो एक्रोनिक अट्रोनिक इंजनिक अदेक प्रस्ट रेंगर दूरुपद गुपता इसे कंड रेंगर अच्टाल वार्ट सिने यस व्के इस वह थार रेंगर तो रहें नौ वे आप दिए अग्टी नॉबर अफ गुवर्मेंट वेक जी दॉट आइग दाउंग दॉट वर् जो चीजने काफी आने वाले कल में हमें हैरान करने वाली है और इसी क्वालिटी डाउन होती है और इंजिनिक में समझो एक प्रिकाश सिस्ट में चल रहा है देफलेशन condition is not good condition is very bad right now many engineering colleges are getting shut down बहुत सरे लोग जो है engineering interest छोड़ कर they are going for the like art graduation or science graduation ये छी जो ये precedence start हो रहा है इस तरह से की engineering को छोड़ कर people are going to different fields ये आने वाले कलमें थोड़ी से आपको हैरान कर सकता है वाई because look at here बहुत सरे लोग जो है engineering करने के बाद उन्हें फिर SST के प्रपेशन करनी पड़ती है या government exam के लिए कई सारे लोग SIE या constable तक के त्यारी कर रहे होते हैं तो कहीं न कहीं या आने वाले कलमे engineering की जो quality है उसको degrade कर रही है करने का एक वजह और भी है कि हमारे जो engineering colleges है वहाँ पर जो quality of education है उसमें बीते कई सालों से बहुत जाब बहुत जाब जाब चिंजने के लिए नहीं मिला इवरली दे हम बात करें हमारा education department जो especially higher education department इंजिनिंग डिपार्टमेंट के लिए हम बात करें तो वहाँ पर जो officers हैं उन्होंने यहाँ पर एक कह सकते हैं massive change की जुरूत है कह सकते हैं कि revolution की जुरूत है वो revolution अभी हम लोगों ने नहीं देखा है तो कहीं न कहीं we need to work in that area I'm sure कि आने वाले कल में यहाँ पर हमें changes देखने मिलेंगे engineering background में बहुत सारे लोग engineering करने के बाद master's करते हैं master's करने के बाद में जबों किसी college में teaching करने जाते हैं तो आप बहुत ही अज़ीबु गरीब result आप देखेंगे बहुत सारे जो M.T.E.C. है और बहुत अच्छे-चे इस्टूट से M.T.E.C. कर रखे हैं उनकी salary एक engineering college महज 15 से 20,000 रुपए कहीं लोगों 20,000 रुपए salary मिल रही होती है और इतनी salary भी उन्हें बड़े मुश्किल से मिल रही होती है तो कहीं न कहीं ये problem एक बड़े problem है जो आने वाले कल में हमाले एक बड़ी समस्या पैदा कर सकती है we need to address that problem and now government also have to take some steps to create the infrastructure for engineering students I am sure कि आने वाले कल में यहाँ पे work out करेगा because यदि कोई ये बुले कि engineering करना बैर्थ है तो ये चीज़ें आने वाले कल में एक समस्या पैदा कर सकते हैं कई न कई infrastructure building में इंजिनर्स का एक बहुत बड़ा contribution है और यदि हम engineering की degree को इस तरह से defame करने लग जाएंगे तो आने वाले कल में definitely हमारे लिए एक complication पैदा हो सकता है जो जो जॉब पॉस्बिल्टीज हैं इंजिनर्स के लिए उसको हमें create करना पड़ेगा और बहुत सरे जो entrepreneurs हैं उनको भी promote करना पड़ेगा और हमें government को proper दरीके से जो students उनके लिए infrastructure तीयार करना पड़ेगा जिससे की आपके लिए आपको क्या है आपको क्या लगता है कि इनजिन की फिल्ट में और क्या करने की जूरो थे हैं आप नीचे अपनी कमेंड करके ऑपिन दे सकते हैं डिसक्शन को यहीं से वाइप करते हैं मुला काइट करते हैं आप उस्विल तब तक लिए बबाए टेकर है सैरे त 파ूंट तक लिए गूर्हां से वाइप करेंज्ट मेंडक फिल्ट को यहीं सबस्क्राव टब तक बाहत को णो भ unoस